हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to Priyanka kitchen studio. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ ब्रिटानिया केक की रेसिपी। जी हाँ, जो मार्केट में ब्रिटानिया केक मिलता है ना, बिल्कुल उसी की रेसिपी शेयर करूँगी। बिल्कुल परफेक्ट बनती है और एकदम बराबर मेज़रमेंट के साथ शेयर करूँगी, जिससे आप भी घर पे बना के इसे तैयार कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, ले लेना है आपको आधा कप मिल्क। तो मिल्क बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आपको लेना है। फ्रिज से निकाल के बाहर रख लीजिए, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे कर लीजिए और इसमें डाल दीजिए वन टीस्पून वाइट विनेगर। अगर आप विनेगर को भी फ्रिज में रखते हैं ना, तो उसको भी निकाल के आप बाहर रख लीजिए थोड़ी देर और उसके बाद इसमें ऐड कीजिए। अब इसे हम 10 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे दूध हमारा अच्छे से कडल हो जाएगा। 10 मिनट के बाद इसमें डाल दिया मैंने एक चौथाई कप ऑयल। तो मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है, जिसमें बिल्कुल टेस्ट नहीं होता, कोई फ्लेवर नहीं होता। और हाफ कप इसमें डाल देंगे पिसी हुई चीनी। अब इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लीजिए, जिससे कि जो ऑयल है वो दूध के साथ और चीनी के साथ बिल्कुल परफेक्टली मिक्स होके तैयार हो जाएगा। इन सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट डालेंगे। तो इसके लिए उसको आपको पहले छान लेना है। तो मैंने छन्नी रख ली है और इसमें एक कप डाल दे रही हूँ मैं मैदा। तो मैदा आप देखिए यहाँ पे मैंने पूरा ऊपर तक फिल नहीं किया है, थोड़ा सा वहाँ पे गैप है ऊपर में। अब यहाँ पे उसको गैप को फिल करने के लिए मैं इसमें डाल दे रही हूँ one table spoon vanilla flavour वाला कस्टर्ड पाउडर। इससे कलर जो है ना वो बिल्कुल ब्रिटानिया का जो कलर होता है ना, ब्रिटानिया केक का येलो, वही आएगा। हाफ टी स्पून इसमें डाल देंगे बेकिंग पाउडर और वन फोर टी स्पून इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा। अब इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से छान लेना है। यहाँ पे इसे छानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर इसमें लम्स रहेंगे ना तो जब आप इसका केक बनाएंगे तो आपका केक जो है वो अच्छे से फूलेगा नहीं, या तो बीच से वो पीछे अंदर धंस जाएगा। तो इसको अच्छे से मैं छान ले रही हूँ और इसी के साथ इसमें डाल दिया मैंने दो टीस्पून वेनीला एसेंस। आप चाहें एक बड़ा चम्मच भी वेनीला एसेंस का डाल सकते हैं। साथ ही इसमें मैं ऐड करूँगी टूटी फ्रूटी। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ एक चम्मच टूटी फ्रूटी शुरुआत में ऐड कर दी है, मतलब कि इसके मिक्सचर में मैं ऐड करूँगी। तो ये सारी चीज़ें डालने के बाद मैं अपने microwave को प्री हीट मोड पे रख दे रही हूँ। तो जब तक ये प्री हीट होगा उस तब तक मैं इस बैटर को तैयार कर लूँगी। तो सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है और इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना, हमें बिल्कुल जो रिबन की कंसिस्टेंसी होती है ना, बिल्कुल वैसी ही रखनी है। तो यहाँ पे देखिए आपको ये जो बैटर है ना वो गाढ़ा नज़र आ रहा होगा। तो मैं क्या करूँगी, इसमें थोड़ा थोड़ा सा दूध डालते हुए इसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट हम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने लगभग दो तीन चम्मच के करीब इसमें मिल्क ऐड किया हुआ है। इसे मैं मिक्स कर ले रही हूँ। अगर मुझे ये थोड़ा और गाढ़ा लगेगा तो इसमें फिर से मैं थोड़ा सा मिल्क और ऐड कर दूँगी।
तो मिक्स करने के बाद थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था तो मैं इसमें लगभग एक चम्मच के करीब मिल्क और ऐड कर दे रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। मिक्स करते वक्त ध्यान दीजिएगा, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में आपको मिक्स करना है और बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से आपको इसको नहीं चलाना है, बिल्कुल सॉफ्टली आपको इसको अच्छे से मिक्स करना है। आप कट एंड फोल्ड का मेथड भी यूज़ कर सकते हैं। मैं बिल्कुल इसी तरह से इसको सिर्फ राउंड राउंड घुमा के इसको मिक्स कर ले रही हूँ। तो ये बैटर बनके बिल्कुल मेरा रेडी हो गया है और अब इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे जिसमें हमें इसको बेक करना है। तो मैं यहाँ पे एक microwave से बाउल ले रही हूँ, इस तरह का रेक्टेंगल शेप का। आपको अगर राउंड वाले में करना है आप वो ले लीजिए, जिसमें आप बेक कर बेकिंग करते हो आप वो टिन ले लीजिए और उसको अच्छे से पहले ग्रीस कर लीजिए। और इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा मैदा और इसको चारों तरफ अच्छे से मैं फैला ले रही हूँ। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप उसे भी लगा सकते हैं। और इसको चारों तरफ आप अच्छे से इस तरह से मैदा है तो मैदा डाल के आप इसको अच्छे से फैला लीजिए, जिससे आपका जो केक है ना वो इसमें चिपकेगा नहीं। अब यहाँ पे जो बैटर है ना मैं उसको इसमें डालूंगी तो अब आपको पता चलेगा कि ये देखिए बिल्कुल रिबन की जैसे आपको दिख रहा है। तो हमें बिल्कुल जो इसका केक का बैटर है ना इसी कंसिस्टेंसी का बना के तैयार करना है। तो इसको अच्छे से इसमें डाल दे रही हूँ और इसके ऊपर फिर से डाल लेंगे जो टूटी फ्रूटी रखा था थोड़ा सा बचा के मैंने, वो टूटी फ्रूटी इसके ऊपर आप डाल दीजिए। यहाँ पे आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा टूटी फ्रूटी डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा मैंने बादाम को इस तरह से बारीक बारीक काट लिया था वो डाल दूँगी। इसको भी चारों तरफ फैला लिया और इसके बाद आपको क्या करना है, इसको आप टैप टैप थोड़ा सा कर दीजिए, थोड़ा सा हिला दीजिए, जिससे कि इसके अंदर की जो एयर होगी ना वो अच्छे से सेटल हो जाएगी। और अब हम इसे फिर microwave में डाल देंगे और यहाँ पे आपको लो रैक रखनी है। यहाँ पे डालने के बाद इसे हम 25 मिनट के लिए 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर कुक होने के लिए छोड़ देंगे और 25 मिनट के बाद हम इसे निकाल के चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे केक 25 मिनट बनने में तैयार हो गया है और अब मैं इसे नाइफ से चेक कर ले रही हूँ। तो ये देखिए बिल्कुल क्लीन निकल के आ रहा है। साइड में भी एक बार डाल के देख ले रहे हैं, वो भी बिल्कुल क्लीन है। तो यहाँ हमारा केक ये बन के बिल्कुल रेडी हो गया है, बहुत अच्छे से कुक हुआ है। आप एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब आप इसको डीमोल्ड कर लीजिए। यहाँ पे मैं इसे एक ट्रे पे अच्छे से निकाल ले रही हूँ। और केक जब आपका गर्म रहे ना तब आप उसको क्या कीजिए, किसी जाली वाले बर्तन के ऊपर ही रख लीजिए। इससे क्या होगा ना कि आपका जो केक है वो मॉइस्ट नहीं होगा। मतलब अगर आप किसी इसको प्लेट के ऊपर रख देंगे ना तो उस साइड से वो गीला हो जाएगा। तो मैं इसको इस तरह से जाली के ऊपर रख ले रही हूँ। और जब ये हमारा केक बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाएगा इसके बाद मैं इसको पीसेस में कट करूँगी। तो यहाँ पे मैं इस तरह से पतले पतले पीसेस में कट कर रही हूँ।
और ये जो केक है ना, कॉफ़ी के साथ बहुत अच्छा लगता है, तो बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इवनिंग स्नैक्स में इसको बनाइए, मज़े से कॉफ़ी बनाइए और इन्जॉय कीजिए। ये देखिए अंदर से कितना परफेक्ट बना है, उसका जो येलो कलर आया है ना, जो हमने इसमें कस्टर्ड पाउडर डाला है उसकी वजह से है। तो ये बिल्कुल वैसे ही ब्रिटानिया केक जो मार्केट में मिलता है ना, उसी टेस्ट का बन के तैयार होता है। तो एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए घर में सबके आपको बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको ये पसंद आया ना तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में बेल आइकन दिया हुआ है उसे प्रेस कीजिएगा। मिलती हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.